नमस्कार दोस्तों, epfo ने अपने official website E P F India dot G O V dot in में बहुत ही एक अच्छा अपडेट किया है। दोस्तों, हम सभी अपने लाइफ में जो है अपनी प्राइवेसी के लेकर जो है सेफ्टी ज़रूर बरतते हैं और ऐसे में दोस्तों epfo द्वारा एक मिस्टेक हो रही थी जहां पर आपकी पर्सनल डिटेल्स वगैरह हो सकता है कि कोई जो है उसे देखकर आपके साथ कुछ फ्रॉड कर सकता था। तो ऐसे में दोस्तों epfo ने इसमें अपडेट कर दिया है और इसकी वजह से जो है आपकी जो प्राइवेसी होगी, आपकी जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो बिल्कुल भी सेफ होगी। तो चलिए दोस्तों इस video में जानेंगे इसके बारे में। तो प्लीज़ इस video को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए और अगर अभी तक हमारे चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर अगर जब जाते हैं E P F India dot G O V dot in पर, तो यहाँ पर आप अगर P F claim status check करते हैं तो यहाँ पर पहले क्या होता था कि आपको सिर्फ जो है uan नंबर वहाँ पर प्रोवाइड करना रहता था और एक कैप्चा कोड, और सिंपली आप सबमिट करके किसी का जो है uan नंबर आपको पता है तो आप उसकी claim status देख कर सकते हैं। अगर मान लीजिए उसने क्लेम किया हो चाहे ना किया हो तो आप वहाँ से चेक कर सकते थे। लेकिन अगर अभी आप जाएंगे तो वहाँ पर एक नोटिस आ रहा है कि towards prevention of leakage of personal data of members and prevent chance of fraud. तो दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि the present U A N based enquiry for claim settlement status has now been moved inside the member passbook application where the registered member can log in and get the status of his or her claim settlement. दोस्तों पहले क्या होता था कि यहाँ पर आपको सिर्फ uan नंबर जो है यहाँ पर प्रोवाइड करना रहता था और कैप्चा कोड, उसके बाद यहाँ पर claim status शो हो जाता था। लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि हो सकता है कि आपके uan नंबर से ही आपकी claim status देखकर वहाँ से आपको pf नंबर वगैरह भी पता कर सकता है, या तो फिर आप चाहते हैं कि किसी को पता ना चले कि आपने pf क्लेम किया है और उसकी क्या स्टेटस है कोई ना जान पाए, तो ये नहीं हो सकता था, क्योंकि अगर आपके पी uan नंबर ही कोई जानता है तो उसके थ्रू से ही आपकी pf की claim status कोई भी पता कर सकता था। तो दोस्तों ये एक प्राइवेसी के खिलाफ हो गई थी समझ लीजिए, और आपकी स्टेटस वगैरह कोई भी चेक कर सकता था केवल सिर्फ आपके uan नंबर से। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि किसी भी तरीके के फ्रॉड को रोकने के लिए इस claim status को जो है पासबुक वाले पोर्टल पे जो है मूव कर दिया गया है। आपको पता होगा कि पासबुक आपको देखने के लिए वहां पर आपको uan नंबर और कैप्चा कोड के साथ आपके uan पासवर्ड भी एंटर करना रहता है, तब जाके आप लॉगिन होकर आपकी पासबुक डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो वहां पर तो सेफ था बिल्कुल ही, लेकिन यहां पर सेफ नहीं था, तो इसलिए मूव कर दिया गया है इसे pf पासबुक वाले पोर्टल में। तो आपको क्या करना होगा, आपकी अगर claim status देखनी है, इसके पहले वाले video में मैंने ही बताया था कि वहां पर आपको claim status भी जो है देखने को मिल जाएगा और तीन तीन नए नए ऑप्शन वहां पर जोड़ दिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों वहां पर हम चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से वहां पर शो हो रहा है।
तो दोस्तों यहाँ पर नोटिस के नीचे click here to get redirected to passbook application दिया है, इस पर सिंपली क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है uan नंबर, पासवर्ड और यहाँ पर आंसर को टाइप करके लॉगिन कर लेना है। तो ये पासबुक पोर्टल में ले जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेक्ट मेंबर आईडी, तो आपके uan में जितने भी यानी कि pf डिटेल्स होंगे वो सभी pf नंबर यहाँ पर आ जाएंगे, आईडीज़, तो सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आप पासबुक देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर दिया है व्यू claim status, जहाँ से आप उसकी claim status भी चेक कर सकते हैं।